कि नमस्कार दोस्तों मेरे पास आज कुछ पुरानी नोट है उनको मैं आप लोगों को दिखाने जा रहा हूं कि आशा करता हूं आप लोगों को अच्छे लगेंगे कि यह है एक पैसा कि शायद आप लोगों ठीक से नहीं दिखा रहा है कि चलिए इसके बाद दिखाते हैं आपको यह हैं पचास पैसा है कि आगे से और पीछे से कि इसके बाद यह एक रुपिया है और इसका पीछे का पैक कुछ इस तरह से इसके बाद हमारे पास एक है कि इसका पांच का सिका अभी आपको देखने पूंड जाता है आज के समय में कि उस पर पीछे आगे का शेर छपा हुआ है अब एक सिका हमारे पास है दो रुपिया का जो तीस-पैस साल के डोग है उनको पता होगा इसके अलावा आपको कुछ नोट दिखांगा यह है एक रुपिय के नोट यह है एक रुपिय का नोट जो कि भारत सरकार बनाती है इसे आरवे नहीं बनाता और इसका जो पीछला इस्सा होता है विच इस तरह से होता है इस पर कई भाशां इसने में कित है और किसी तरह से भावी की मोट में है इसे दूसरी तरह के इनके बनावर दूसरी तरह के इस पर जो है इस तरह पर आ बड़ा सिपा तढ़ Um और इसका जो दूसरा हिस्सा है वो इस तरह से होता है यह देखिए इस तरह से है इसके बाद आपको लाता हूं पचास की नोट यह दो नोट में पास हैं एक थोड़ा सा पुराना एक नया है और इस पर आशोब स्तम्भ भारती रिजरु बैंक लिखा हुआ है और पीछे के त पांसद बनी हुई है हमारी 50 रुपीस और दिखाता हूं आपको पांच का नोट पांच का नोट पांच का नोट रखतो आसा मुश्किल है भी उखना इस पर भी अशोब स्तम पहले अशोब स्तम सपावा होता था अब नहीं होता है दूसरी तरफ से किसान और किसान का एक ट कि इस के नोट में भी अशोब स्तम है जितने भी परान नोट है सम में सोब स्तम है भातिये रिजर्व एंख लिखा हुए दूसरी तरफ से यह कि निशानान गोल सा बना होता था एंदी इंगलिश में लोना में लिखा हुआ भातिये 20 रुपे भातिये रिजर्व एंख और प्रिखाता हुआ आपको दो रुपे की दो तरह के नोट है यह है एक गनाप जिस पर जिस पर हर देजर्व एंख लिखा है इसी को हम पढ़्ट रहते हैं तो यह अंतरे के एक सैटलाइट की फूटो इस पर छपी हुए है और यह देके इस तरह के चार मोट है और दूसरा जो दोर पर का नोट है उस पर पीछे की दरफ शेर बना हुआ है इस वक्त शेर भाड़ देजर व्यांग दोर पर दूसरी तरह कहीं साहा है यह है इस तरह से असोग स्तंफ मैं धारग को दोर प्यादा करने का वजन देता हूं लिखा हुआ है और इसी तरह से पर फिर से यह अपने शाहिए ध्यान से देखा हूँ यह ठीक से आ नहीं रहा है काफी छोटा है इस वज़से काफी अच्छा है देखना में कि अच्छा नहीं